कुझे हमारे लोगों को लगता है कि एक दिन के सम्मेलन से एक दिन के आंदोलन से एक दिन के महापुर्शों के परिर्वान को मनाने से उनकी जम्मेदारिया पूरी हो जाते और हम दूसे लोगों पे दूसे संगटनों पे दूसे पार्टियों पे चिलाते रहते मैं समझता हूँ निया अधिकार मार्स अम्मेलन करवाने वाले साथी धन्यवाद के पात रहें इसलिए धन्यवाद के बात रहें क्योंकि उन्होंने एक प्रोग्राम बना के हम लोगों को एक आउसर दिया कि हम एक मंच पर आके अपनी बात को रख सके जंग में कागजी अफराद से क्या होता है जंग में कागजी अफराद से क्या होता है हिम्मते लड़ती हैं तादात से क्या होता है क्या फरक परता है कि हम यह आग कि संख्या में हैं लेकिन जितने भी हैं इतने लोग तो तयार हैं इसांदोर उनको चलाने के लिए इतने लोग तो तयार हैं दो दिन से महापुर्सों के विशन पे काम करने के लिए ये बहुत जब एक-एक महापुर्स संकल्प करके इतने बड़े-बड़े काम करके गए जब इतने सारे लोग जो यहां उबस्तित हैं और उनके परिवार के लोग उनको सुनने वाले उनको चाने वाले मानने वाले लोग धीरे धीरे काम करते रहेंगे तो मुझे लगता एक दिन हमारा अंदूलन सफल हो जाए मैं बड़ा उमीद वाला व्यक्ति हूँ ना उमीद नहीं होता हूँ क्योंकि हमारे जितने पिछला अनुभाव सब कहता है जब हम मापुर्सों को पढ़ते हैं तो वह कहता है कि अंदूलन चलाना जरूरी है क्योंकि देश तो आजाज 1947 में हुआ लेकिन हमें अधिकार मिलें 1950 में तो 1950 के बाद जो आगे अधिकार मिलें सविधान में तो लागू थे लेकिन प्रैक्टिकल हिलागू नहीं हुए वो सब अंदूलन से मिलें इसलिए अंदूलन चलाना चाहिए और अंदूलन क्यों चलाना चाहिए इसके लिए समाज को तयार करना चाहिए समाज को समझाना चाहिए क्योंकि पुरंप्रा है महापुर्सों को याद करने की तो आज के इस मज़ से मैं फूले साहु अम्बेट कर पैरियार मा जवरकाशी राममन, मामना रामसु वर्मा बावु जग्दे परसाद जन्नाय कपूरी ठाकुर मा सावित्री भाई फूले, मा रामा बाई सबको नमन करता हूँ क्योंकि जैसे जैसे मोसमो ठंडा होगा ठंड बढ़ती जाएगी और जब ठंड बढ़ेगी तो हमारे लोग को सबसे पहले क्योंकि अभाव में रहेगे लोग, सताएगे लोग, लोगतंतर में आफ्था रखने वाले लोग, उम्मीद वाले लोग उनके उपर परिवार की जिम्मेदारी बोग घर के बारे में भी सोचेंगे तो मुझे लगता एक डेड़ घंटे, दो घंटे के भासन से कुछ नहीं होने वाला चन्द मिंटों में जो मुद्दे हैं मैं पूरी जिम्मेदारी से इन सभी मुद्दों का समर्थन करता हूँ इन सभी मुद्दों पे हमारा समर्थन है और जब भी इस मुद्दों को लिए कोई भी कारे करम होगा हम अगरनी स्रेणी में रहेंगे चाहिए अंदोलन हो या कारे करम हो जब भी हमें याद किया जाएगा हम सब से आगे रहेंगे पिछले दो दिनों में मुझे बताने में कोई हर्च नहीं है क्योंकि 6 दिसंबर को पूरे भारत में अपने अपने घरों पे तमाम संगटन पार्टी चनाने वाले लोग अपने अपने मुखैलों पे कारे करम करते हैं इसलिए 6 तारिक में ज़्यादा लोग नहीं जुटे और साथ तारिक में आज दिल्ली में हमारे जो लोग है क्योंकि उन्होंने नगर पाली का का नगर निगम का चुनाओं लड़ा है वो सब लोग गिंती में भी जी है वो सब लोग आज अपने संगर्ष की जो है समाज ने जो उनको दिया है उसके उपर निर्वर है इस वज़े से ज़्यादा योगदान हम लोग इस प्रोग्राम में नहीं कर पाए लेकिन मैं आज़क साथियों से भी कहूंगा पुने जब वो कोई कारे करम करे होशला ना त्यागे एक बार चर्चा विचार करके करें तो मैं पूरी जिम्मेदारी से कहता हूँ कि समाज बहुत बलवान है समाज बहुत उर्जवान है एक नहीं हजारों ऐसे उधारन चाहे दो प्रहल का हो चाहे यहीं का जब दिल्ली में रवजास गुरु का टूटा और बहुतलाम है कि हमने बहुत शमाज के लोगों नहीं अपने जंडे और जंडे का सम्मान दख्था अपने यंजब का भी सम्मान दख्था तो नहीं सभी वक्तागणूं के जो संदेज और संदेज दोनों पर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए अल्ब जन्वन के एक जाती के साथ खड़े रहके साइद हम कामियाब न हो पाएं लेकिन अगर हम महापुर्शों के संदेश को समझें और पुने बहुजन समाज के लोग एक जुट हो जाएं तो साइद भारत में हमारे जो आज वजूद की लड़ाई लड़ी जा रही है आन में सबसे चोटा हूँ लेकिन मेरा प्रियास रहता है कि मैं कभी भी अपने कारिये से निरास्थ ना सरे मैंने तो सीखाit यह है और यहीं सिखाय है कि जब धी जहां भी जूरत पड़े तगमंधंत्रे तयार रहना अपने लोग को निरास्थ मत करना और मैं अभी भी इस पर प्रियास भी आने वाले समय में सभन होंगे लेकिन निराजा इस बात की है कि भारत में महापुरुश भी बताएं सविधान भी कहता है कि लोगतंत्र है लोगतंत्र में जिनका वोट होता उनका राज होता है लेकिन भारत के लोग तंत्र में जिनकी संख्या ज़ादा है उन पर अण्यात्प चार भी ज़ादा है और वो अधिकारों से भी सफ ज़्यादा बंचित है इस मंच पर यह नाम नहीं बैटे विचार बैटे हैं वेक्ति नहीं बेटे संदेश बेटे हैं मैं इसका इस बंच का पुने संबान करता हूं क्यूंकि हम उम्मीद को रखने वाले लोग हैं हमारे कंदों पर बड़ी जिम्मेदारी है तो मैं आपसे यह अन्रोग करता हूं कि अपनी एक्ता को बना के रखिए हम सब लोग जैसा हमारे जिम्मेदार साथी ने कहा कि पूरा अंदोलन बेक्वर्ड और फर्वर्डों के बीच है और अंदोलन अधिकारों का है ना धर्म का है ना जात का है इस्सदारी का है मैं इस बात को और ताकतवर तरीके से संबत करता हूं कि आज के दलित और आदिवासी भी तेश में पहले से अगर जोतिवा फूले को पड़े आदूलिक भारत में जो बहापुरूस हुए या डोक्टर बावा साब बेड़कर को पड़े तो उनके अंदोलन हमें इस इक्सा है कि क्या मति शुद्र और शुद्र ठे हम अचूट और अथि शुद्र ठे या जिक अंडी के हम सारे ही बेकवर क्लास के लोग में चाहे दलित हो आधिवासी के लोग हो या माईनौटी के लोग हो तो मैं इस बात को और ताकतर बन देता हूं कि ये फूरा अंदोलन सीचने का काम करेंगे क्योंकि आने वाले नखलों का जवाब देना है लड़ाई आपकी मेरी नहीं है हम तो जागरूप सजक लोग है आने वाली पीडियों के इस्से में क्या बचेगा महापुर्सों ने संगर से पेड लगाए और उसके फल हम लोग खा रहे हैं आज अगर फ अविदान में ये उनकी देन है अगर वास्तिक्ता में ये अधिकार चले गए तो साइद कभी किसी हेंड मास्टर छोड़िये आई ये साई पेस का बेटा भी यहां खड़ाओके नहीं बोल पाएगा मुझे इस मैंने बड़ी मजबूती से महसूस किया और मुझे हमेशा सा ज़क्ता मैं तीस साल से अंदोलन चला रहा हूं या चालिस साल से अंदोलन चला रहा हूं या भी साल से अंदोलन चला रहा हूं मैंने तो जो कुछ भी सीखा इस मंच पे बैठे वे लोगों से या महापुरुष जो लिखे गए उससे सीखा मुझे आज भी याद है जब मै पढ़ता हूं वाबा साम बेड़ करके 1956 के स्टेटमेंट को जो किताबों में लिखावा है आगरा का कि मैं तमाम तरह के अपमान अन्या आरोप सहके इस कारवा को यहां तक लेके आप आया हूं अगर आप इसको आगे नहीं बढ़ा सकते तो इसको पीछे मत जाने देना मेरे बच्चों यहीं मेरे आपको संदेश है तो कारवा लुट चुका है बक्ती छोड़िये साहब हाला देखे क्या हो गया है वो जो नेता अधर से बाहर नहीं निकलते उनको आपकी और मेरी परवा नहीं है आज मजबूर है हम लोग कि न्याय जनमसित अधिकार है फिर भी हम प्रोज लासे उठा रहे हैं कि राइस्थान हो यह मंद्यपरदेश यह दिल्ली मैं तो दिल्ली के लोग को बढ़ाई दूँगा मेरे समानित मंच कि आज दिल्ली का रिजल्ट आया है एक से एक वक्तागन यहां बड़े-बड़े उजसी वासन देते हैं कि दिल्ली में लो CC wow में इंका रास्ता देखिए कि वो लोग दिल्ली में जसन मना रहे हैं रंग लगा रहे हैं जिनका इतना वोड़े और जिनका रिइस ऊंकर यह मने मदे बदाएं हैं और कैह रहे हैं हुआरे रालिटमारा सारे मने डिकेंट रहे कोई कमी छुड़ता ही इसानिया कि बताना मुझे बड़े हमारे बहुजन मीडिया के लोगों से भी धन्यवाद कहता हूं जूट मत दिखागरो यार क्या जूट दिखाते रहतों कि हम तो यहां खिला ढ़ा देंगे आहला देखो आज क्या एक सिट नहीं जीत पाएं एक सिंगल सिट पिछलगू बनके अपने हिस्से की बात भी नहीं कह सकते हो मेरे साथियो एक साम ने कहने का प्रयास किया था तथाकत बुद्ध के बारे में बाबा साव की परतिग्या के बारे में देखो क्या हुआ यह हला ते सच यह हैं उनके तलवे चाटके उनकी पूँच बनके हम अपन हम और इनल बात भी नहीं कह सकते हैं अपने हिक की बात तो छोड़िए जो मापरुस कहके चले गए हैं इसलिए कह रहा हूं दिल्ली के लोग बढ़ाई के बात रहें इतनी बड़ी आबादी और फिर भी बैठना चूतों में यह तो मैं क्या कर सकता हूं बही बताओ जब आ जाएंगे फिर आपके बीच में जाएंगे फिर समझाने का काम करेंगे क्योंकि अगर इस काम को हम पढ़े लिखे लोग नहीं करेंगे तो किन से उम्मीद करें वो लोग जो सुबह उटके काम पे निकल जाते हैं यह तो पूरा समाज आर्थिक रूप से कमजोर है खोड़ बहुजन मीडिया ने अपनी जिम्मेदारी को समझा बहुजन नेता भी अपनी जिम्मेदारी समझे अपनी रोजी रोटी अपनी तयार की गई संपत्ती अपने परिवार की चिंता छोड़के समाज की चिंता करें क्योंकि अगर हम इनकी चिंता करते हैं और इनकी चिंता कर कभी समाज का भला नहीं कर सकता हूं मैं आपको बारंटी देता हूं आप मेरी बात को याद रखना जो परिवार की और अपनी संपत्ति की परवा करेगा मेरे उपर कितने आरोप लगा लो कितनी बुराई कर लो कितनी जो है तमाम तेरे की मुसिबते खड़े कर दो लेकिन समाज के लोगों कारवाल लुट चुका है इवियम पे रोते रहो अरक्षन पे रोते रहो किसी और चीज़ पर रोके रोते रहो एक वोट का जिकार बाबा साम अम्मेट कर देके गए आपको किस वोट से इस देश में आपका राज आएगा और इस उम्मीद के साथ चल गए कि आने वाली पीडिया समझेगी कहां दस दोक्टर दस इंजिनियर दस वकील दी समाज में तयार हो जाएंगे उनको कोई नहीं रोक सकता बता रुके नहीं रुके हो आज लाखो डोक्टर लाखो इंजि कोई फैसला नहीं अगर वाके में नहीं आया क्लोजियम सिस्टम भी इसमें है लेकिन उनको चैलंज कहां से करोगे उसकी उसकी ताकत बता दो कहां दो इस देश में सड़कों से नारे लगते हैं और कानून सदनों से बनते हैं आप इससे बड़ा सम्मेलन करो जिनको कुछ देना नहीं वो नहीं देंगे लेकिन अगर आप अपनी ताकत बना लोगे और कानून बनाने की हैस्ट में चले जाओगे फिर आपके लोग के आते से फैले नहीं रहेंगे तो मैं मेरे सोईवे बहुजन समाज के लोगों चाहे कितनी भी निंदा करो कितना भी विरोज करो लेकिन हालात देखो कि आज हालात क्या है और मेरा पूरा भ्रोशा है कि बाबा साव अंबेटकर ने एक बात कही थी कि 21 सदी हमारी है ये 21 सदी चल रही है हम रहे ना रहें आप उमीद रखो जो इधर बैठे वो भी और जो इधर बैठे वो भी ये देश भी सलामत रहेगा हमारा राज भी आएगा और मापूर्सों का सपना पुरा क्योंकि बावासाम अमबेटकर जूते नहीं हो सकते उनकी अलखे जूती हो सकते नयला एक उलादे अलखे भी जूती निये और बावासाम अमबेटकर भी झूते नहीं अगर ज्यादा लोग नहीं कर रहे हैं कुछ तो कर रहे हैं और जो दाओं पर लगा के कर रहे हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद उन्हें आयोगों का धन्यवाद इस उम्मीद के साथ कि सजग रहिए, जिम्मेदार बनिये, अपनी जिम्मेदारी को समझिये, जो महापुर्सों के अंदोलन से आपको मिला है, उसके बाद आपके जिम्मेदारी बनते की, समाज की जिम्मेदारी भी आपकी है, उन्हें फिर मुलाकात होगी, जै भीम, जै भारत, जै मंडल, जै निला सलाम, धन्यवाद